Discover what full-service broking can do for you with Sharekhan's Weekly Market Guide.
Hello everyone, Sharekhan से मैं हूं राहुल जाकरिया और उम्मीद करता हूं कि आप सब स्वस्थ हो। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Sharekhan weekly market guide podcast. ये गाइड एक इंफॉर्मेशनल पीस है, ना कि कोई रिकमेंडेशन। तो मार्केट में पिछले सप्ताह क्या हुआ, आइए देखते हैं। लास्ट वीक सेंसेक्स और निफ्टी दोनों में करीब आधे परसेंट की बढ़त देखने मिली। IT index में सबसे ज्यादा 2.5% की गिरावट दर्ज हुई, बाकी सभी इंडेक्स ग्रीन में बंद हुए। सबसे ज्यादा रियल्टी, बैंक्स, मेटल और FMCG में 4 से 6% की बढ़त देखने मिली। अब देखते हैं इस सप्ताह के इंपॉर्टेंट फैक्टर्स का ध्यान रखना होगा। पिछले सप्ताह HDFC और HDFC bank के मर्जर की न्यूज सामने आई। वहीं लास्ट वीक RBI policy आई। भारतीय रिजर्व बैंक ने लगातार 11वीं बार नीतिगत ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया है। FY23 में 5.7% महंगाई का अनुमान है। वहीं सब्जी से लेकर डीजल पेट्रोल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं। उसके बावजूद equity market में रिटेल निवेशकों का भरोसा बढ़ता जा रहा है। इस बार SIP के आंकड़े रिकॉर्ड 12,300 करोड़ के पार पहुंच गए हैं। आने वाले वीक में महावीर जयंती और गुड फ्राइडे की छुट्टियों के कारण मार्केट 3 दिन ही खुला रहेगा। मार्केट का फोकस अभी Q4 के रिजल्ट पर रहेगा, जो इस वीक से स्टार्ट होने जा रहा है। वहीं देश के कुछ राज्यों में कोरोना केसों में बढ़ोतरी देखने मिल रही है, जिस पर भी मार्केट की नजर बनी रहेगी। रशिया यूक्रेन के तनाव पर भी बाजार की नजर बनी रहेगी। एक नजर इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक इवेंट्स पर भी डालते हैं। कंपनी जो इस हफ्ते अपने Q4 result announce करेगी वो है। आइए एक नजर इंपॉर्टेंट कॉर्पोरेट एक्शंस पर भी डालते हैं। आइए जानते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी में क्या ट्रेंड रहेगा। साथ ही एक नजर डेरिवेटिव डेटा पॉइंट्स पर भी डालते हैं। stocks जहां लॉन्ग बिल्डअप देखा गया है, stocks जहां शॉर्ट बिल्डअप देखा गया है, आप सुन रहे थे Sharekhan weekly market guide. उम्मीद है ये आपको पसंद आया होगा। अपने फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में जरूर देना और हमेशा की तरह अपना समय देने के लिए धन्यवाद। Please read the risk disclosure document issued by SEBI and relevant exchanges and the terms and condition on sharekhan.com before investing.
Join us next week for yet another weekly market guide. Until then, subscribe to our channel and never miss another update from Sharekhan. Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.